90's का का समय बॉलिवुड था फिल्मी दुनिया में एक नए हीरो की एंट्री हुई थी नाम था संजय कपूर हैंडसम दुबला पतला अभिनेता जिसकी अदाकारी में जादू हुआ करता हिंदी सिनेमा में गिंती के ही हीरो आए जिनकी पहली या दूसरी फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर काम्याबी की आंधी चला दी हो संजय कपूर भी इस फहरिस्त में शामिल थे जिनकी दूसरी ही फिल्म ने उनको रातों रात स्टार बना दिया था संजय कपूर की फिल्मों के गाने तो उस दौर के युवाओं की पहली पसंद हुआ करते थे एक से एक हिट फिल्में देते जा रहे संजय कपूर के बारे में तो प्रोड्यूसर डायरेक्टर यहां तक बोलने लग गए थे कि यह लड़का अपने भाई अनिल कपूर को पीछे छोड़ने वाला है मगर कोई नहीं जानता कि हिट पर हिट फिल्में देते जा रहे इस अभिनेता के साथ आखिर क्या हुआ था कि उसका पूरा करियर एक जटके में खत्म हो गया अक्टर संजय कपूर को ऐसा धोखा मिला जिसने इनको गुमनाम कर डाला कौन था वो अपना जिसका धोखा संजय कपूर को बॉलिवुड में बरबाद कर गया चलिए हम इस हीरो की पूरी कहानी सुनाते हैं 1979 में एक फिल्म आई थी एक श्रीमान एक श्रीमती इस फिल्म के प्रोड्यूसर थे सुरिंदर कपूर बॉलिवुड के जाने माने फिल्म निर्माता इनके घर ही 17 अक्टूबर 1965 के दिन सबसे छोटे बेटे का जन्म हुआ नाम रखा गया संजय कपूर मशहूर अभिनेता अनिल कपूर और फिल्म प्रोड्यूसर बोनी कपूर का सबसे छोटा भाई संजय पढ़ने में बहुत अच्छे हुआ करते थे पूरा परिवार फिल्मों में था लेकिन वो तो बचपन से ही विदेश में जाकर खूब पढ़ना चाहते थे पिता से बोला तो उन्होंने एक दफा वादा कर दिया दस्वीयों में फर्स्ट डिवीजन लाओ तो विदेश में पढ़ने भेज दूँगा संजय लग गए पढ़ाई में और दस्वीयों का रिजल्ट आया तो फर्स्ट क्लास पास फोरण पिता के पास आये और बोले पापा विदेश भेजिये पिता सुरिंदर कपूर भी विदेश भेजने की तैयारी कर रहे थे लेकिन अचानक जिस फिल्म में उनका पैसा लगा था वो सुपर फ्लॉप हो गई और उनके पास पैसे ही ना रहे खैर संजय का एक सपना भले पूरा ना हो पाया लेकिन अब उनके मन में दूसरा ख्वाप पलने लगा भाई अनिल को देखते देखते बॉलिवुड में हीरो बनने का 1987 का साल था पढ़ाई पूरी कर पिता से बोले मुझे भी हीरो बनना है बेटे की इच्छा जानते ही सुरिंदर कपूर ने इनकी लॉंचिंग की तैयारी कर ली 1989 की बात है मिस्टर इंडिया बना चुके शेखर कपूर को डायरेक्टर बनाया गया बॉलिवुड में मौका तलाश रही तब्बू को हिरोईन और संजय बने हीरो दमदार कहानी थी शूटिंग भी होने लगी लेकिन अचानक शेखर कपूर को फिल्म से निकाल दिया गया उनकी जगह सतीश कौशिक लाए गये बड़ी मुश्किल से 6 साल बाद फिल्म रिलीज हुई नाम था प्रेम मगर संजय की पहली ही फिल्म बॉक्स ओफिस पर धडाम हो गई एक बार लगा करियर खत्म मगर लोगों को पता ही न था कि वो प्रेम के साथ दूसरी फिल्मों की शूटिंग भी कर रहे थे तभी तो अगले ही महीने आई एक और फिल्म जिसने संजय कपूर को रातों रात स्टार बना दिया वो थी माधुरी दीक्षित के साथ 1995 में आई राजा फिल्मों के गीतों ने तो पब्लिक को पागल कर डाला दूसरी ही फिल्म से संजय कपूर बड़े स्टार बनने की राह पर निकल पड़े बेकाबू, कर्तव्य मोहबबत ओजार, जमीर जैसी फिल्मे भले बड़ी हिट न हो पाई लेकिन संजय कपूर ने हर फिल्म में दमदार एक्टिंग दिखाई तभी तो फिल्मी जानकार यहां तक कहने लगे कि ये लड़का अनिल कपूर को पीछे छोड़ सकता है उनकी बाद भी सच होती दिखी जब कई औसत फिल्मों के बाद संजय कपूर की वो फिल्म आई जिसने उनको फिर से बड़े स्टार्स की लिस्ट में जगह दिलवा दी वो थी प्रिया गिल के साथ 1999 में आई सिर्फ तुम जिसमें दीपक बने संजय ने ऐसी शांदार एक्टिंग की जो किसी दूसरे के बस की बात ही न थी फिल्म सुपर हिट और संजय कपूर फिर से बॉलिवुड में च्छा गए एक से बढ़कर एक फिल्मों के ओफर आने लगे बड़े-बड़े फिल्मेकर्स उनको अपनी फिल्में देने लगे मगर फिर शुरू हुआ साजिश और धोखे का दौर जिसने संजय कपूर का पूरा करियर तबाह कर दिया क्या हुआ था? चलिए हम बताते हैं संजय कपूर को पीछे धकेलने की साजिश तो उनके करियर शुरू होने से पहले ही शुरू हो गई थी वो वह भी उनके अपनों की ओर से जी हाँ संजय ने जब घर में हीरो बनने की बात की तो पता नहीं क्यों भाईयों ने उनका ब्रेनवाश करना शुरू कर दिया संजय उम्मीद लगाए बैठे थे कि शायद भाई उनकी मदद करेंगे बोनी कपूर और अनिल कपूर उस मुकाम पर पहुँच गए थे कि दोनों चाहते तो उनको लौंच कर देते मगर ऐसा नहीं हुआ बलकि मदद करने के बजाए उनसे कहा गया कि होम प्रोडक्शन के चक्कर में क्यों अपना समय बर्बाद कर रहे हो किसी बाहरी प्रोडक्शन हाउस? को तलाशों? संजय समझ गए उन्होंने एक्टिंग सीखी और बाहरी नरसिम्हा प्रोडक्शन हाउस की एक फिल्म अपने दम पर हासिल भी कर ली वो थी प्रेम जो उनको 1989 में मिल गई थी इसके डायरेक्टर बनाए गए थे शेखर कपूर मगर भाई बोनी कपूर ने शेखर से ना जाने क्यों लडाई कर ली और शेखर कपूर को फिल्म का डायरेक्शन छोड़ना पड़ा भाई की वजह से संजय कपूर की फिल्म प्रेम 6 साल देरी से रिलीज हुई पुनरजन्म की कहानी थी अच्छा सबजेक्ट था संजय की अदाकारी भी दमदार थी बस फिल्म 6 साल लेट हो गई और तब तक वो कहानी पुरानी हो गई थी फिल्म सुपर फ्लॉप हो गई दूसरी बार संजय को धोखा तब मिला जब उनका करियर ऐसे मोड पर था कि एक हिट फिल्म उनको दोबारा बड़ा स्टार बना सकती थी किसमत से उनको वो फिल्म भी मिल गई थी साल 2001 के आसपास की बात है डायरेक्टर अनुराग कश्यप उनके पास आए और अपनी फिल्म आफर कर दी लीड रोल था सब कुछ सेट हो गया मगर ना जाने क्या साजिश हुई किसने साजिश रची और संजय व अनुराग दोनों को फिल्म से निकलवा दिया गया फिल्म मिल गई सल्मान खान को और डायरेक्टर बना दिये गए सतीश कौशिक साजिश ना हुई होती तो संजय कपूर की किस्मत ये फिल्म बदल देती वह फिल्म थी 2003 में रिलीज हुई तेरे नाम जिसने सल्मान खान को रातों रात सुपस्टार बना डाला था जी हाँ इस फिल्म के पहले हीरो संजय कपूर ही थे मगर उनको फिल्म से निकलवा दिया गया था इतना ही नहीं संजय कपूर का करियर जब डगमगा रहा था तब दोनों भाईयों बोनी और अनिल कपूर ने एक और धोखा दे दिया तेरे नाम की रिलीज के वक्त ही बोनी कपूर एक बड़े बजट की फिल्म बना रहे थे अनिल कपूर को उन्होंने ले लिया संजय कपूर का करियर बच जाता अगर बोनी उनको फिल्म में ले लेते यहां तक कि अनिल कपूर ने भी उनकी कोई मदद नहीं की और उनका करियर डूब गया वहीं कहते हैं, एक्टिंग में करियर ढूबने के बाद संजय कपूर ने जब खुद की फिल्म बनाने की तैयारी की और अनिल से काम करने की गुजारिश की, तो वो चार साल तक उनको तरकाते रहे और आखिर कार उनकी फिल्म में काम नहीं किया। दोस्तों आपको संजय कपूर कैसे लगा करते थे? इनकी कोई फिल्म आपने देखी है? अगर हाँ तो हमें कमेंट में जरूर बताईएगा. ऐसी ही और स्टोरीज को जानने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं. बस बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा. बार मेरे मत भूलिएगा.